हाय दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Alok Raj, welcome back to my YouTube channel easy life with Alok. दोस्तों आज का ये वीडियो जो है छोटी सी वीडियो जरूर है बट बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इसलिए है दोस्तों क्योंकि जो अभी मार्केट का सेंटिमेंट चल रहा है उसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो मार्केट में डाउनफॉल की प्रोबेबिलिटी ज्यादा है, ना कि ऊपर जाने की। नीचे गिरने की चांसेस जो है बहुत ही ज्यादा है। और अगर फैक्टर देखें तो अभी आपको सबसे जो बड़ा फैक्टर है जो कहीं ना कहीं फाइनेंशियल मार्केट को इफेक्ट डालेगा और इससे cryptocurrency भी अछूता नहीं रहने वाला है। और ये जो फैक्टर है अभी जो वार का सिचुएशन चल रहा है फिलिस्तीन एंड इजराइल के बीच में, ये और इसके अलावा जैसे जैसे अदर कंट्री का इन्वॉल्वमेंट आएगा और जितना लंबा चलेगा तो याद रखेंगे फिर ये जो है फाइनेंशियल मार्केट को इफेक्ट डाल सकता है और जिसकी वजह से cryptocurrency में भी आपको गिरावट देखने को मिलेगा। आपको बताना मैं ये चाह रहा हूं कि अगर अब अब जो अगर cryptocurrency में डाउनफॉल आता है, गिरावट आता है और जो bitcoin का जो जोन है जहां पर काफी लंबे टाइम से सपोर्ट ले रखा है और बार बार वहां पर टैप करने के बाद कुछ परसेंट का चार पांच आठ परसेंट का पंप दिखा रहा है bitcoin, अगर वो जोन ब्रेक होता है तो समझना कि bitcoin में और भी अच्छा खासा फॉल आएगा। जोन पहले सबसे पहले मैं आपको अपडेट कर दूं कि twenty five thousand three hundred dollar से लेकर twenty four thousand eight hundred dollar का जो जोन है अगर इसको ब्रेक करके नीचे आएगा फिर आपको bitcoin बाईस हजार तक जाएगा। अब वो बाईस हजार जाए या बीस हजार से भी नीचे जाए या तेईस हजार जाए, मैं बताना ये चाह रहा हूं कि अगर किसी भी फैक्टर से अगर मार्केट टूटता है और जो जोन अभी फिलहाल जिस जोन पे बीटीसी है वहां से गिरकर बाईस तेईस हजार के करीब पहुंचता है तो मैं आप लोगों को कहना चाहूंगा कि एक्युमुलेशन करने का चांसेस जो है ना आपके पास ये लास्ट रहने वाला है। ये लास्ट अपॉर्चुनिटी मिलेगा जो आप bitcoin को और ऑल्ट कॉइन को पकड़ पाओगे, एक्युमुलेट कर पाओगे, ज्यादा ज्यादा खरीद सकते हो। क्योंकि इसके बाद जो मार्केट में पंप आएगा ना, इसके बाद जो मार्केट में रैली आएगा ना, उसके पीछे कुछ फैक्टर है जो रैली आना है और जो रैली आएगा फिर बाद में आप सोचते रह जाओगे कि कब खरीदे, रिटेस्ट करेगा तब खरीदेंगे, मालूम चलेगा तब तक bitcoin आपको चालीस हजार डॉलर के ऊपर चला गया, पचास हजार डॉलर के ऊपर चला गया। और सेम कंडीशन आपको bitcoin के साथ भी, सॉरी ऑल्ट कॉइन के साथ भी देखने को मिलेगा। मैं सिंपल शब्दों में कहना चाहता हूं कि ये जो अगर डाउनफॉल आता है, अच्छा खासा मार्केट में गिरावट आता है, बीस बीस परसेंट तक डाउनफॉल अगर देखने को मिलता है, then इसमें आप एक्युमुलेशन अगर करना चाहते जो अभी तक नहीं कर पाए कर लेना, क्योंकि ये मौका अगर जाएगा तो फिर उसके बाद मार्केट में पंप और रैली देखने को मिलेगा। सबसे पहले अगर रीजन बताएं तो एक तो bitcoin हाल्विंग जो है बहुत ही नजदीक टाइम आ चुका है और ये दो हज़ार तेईस का दसवां महीना चल रहा है, अक्टूबर चल रहा है, सिर्फ दो महीने बचे हैं, दो महीने के बाद चौबीस आ जाएगा, चौबीस में हाल्विंग होना है, ठीक है। तो हाल्विंग होना है और हाल्विंग का इफेक्ट जो है ना आपको दिखेगा हाल्विंग से पहले ही। सिर्फ हाल्विंग होने के बाद मार्केट में पंप नहीं आएगा, बल्कि हाल्विंग होने से कुछ महीना पहले ही मार्केट में जबरदस्त रैली आपको देखने को मिलेगा। और उसी रैली में जो मैं आज नहीं एक साल पहले से बता रखा हूं कि bitcoin हाल्विंग से पहले चालीस से पैंतालीस हजार डॉलर के बिटकॉइन में देखने को मिलेगा। जो अभी आपको सत्ताईस हजार डॉलर पे दिख रहा है bitcoin, वो चालीस हजार के ऊपर देखने को मिलेगा जस्ट महज कुछ महीने में। तो ये जो अभी अगर डाउनफॉल आता है bitcoin में, ऑल्ट कॉइन में, तो ये आपके लिए लास्ट अपॉर्चुनिटी है कि ज्यादा से ज्यादा एक्युमुलेट करें। अगर ये निकलेगा ना तो ये लोएस्ट प्राइस जो है आप मिस कर दोगे, ये लोएस्ट प्राइस पे बाई करना आप मिस कर दोगे। फिर आप खरीदोगे तो हायर प्राइस पे, और हायर प्राइस पे जितना हाई पे खरीदेंगे उतना ही कम प्रॉफिट लेने की चांसेस बनेगा आपके लिए, ठीक है। तो इसलिए मैं कह रहा हूं, एक तो हाल्विंग है जिसके वजह से मार्केट में पंप आना ही आना है। दूसरा रीजन जो bitcoin ईटीएफ चांसेस है कि विद इन टू मंथ्स यानी इस ईयर के एंड तक में, दो हज़ार तेईस के एंड तक में प्रोबेबिलिटी है कि bitcoin ईटीएफ अप्रूव हो जाएगा। फिर ethereum ईटीएफ भी आ चुका है, वो भी अप्रूवल के लिए अप्लाई कर चुका है। तो ये सभी चीजें जैसे जैसे ईटीएफ अप्रूवल होगा इसी साल के एंड में, उसके बाद मार्केट में रुकने वाला नहीं है। ऑल्ट कॉइन की प्राइस और bitcoin की प्राइस रुकेगा नहीं, एक काफी रैली आपको देखने को मिलेगा। अब मुझे पूरा यकीन है कि हाल्विंग से पहले आपको देखने को मिल सकता है जनवरी फरवरी कह ले या मार्च कह ले, उस टाइम तक चालीस हजार डॉलर को टच कर जाएगा bitcoin. तो आपके लिए लास्ट मौका है, यही अपडेट देना चाह रहा हूँ। बाकी फिर नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। और आप लोगों का क्या डिमांड है कमेंट बॉक्स में बताइएगा, किस टॉपिक पे वीडियो बनाया जाए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।